प्रभुश्री राम के 14 साल के बनवास के पीछे की कहानी जल्द ही वो समय आ गया जब दश्रत अपने सबसे बड़े पुत्र यानि कौशल्या के पुत्र राम को अपना राज सौपना चाहते थे। लेकिन राजा दश्रत की दूसरी पत्नी केकई ने उन्हें दो वचनों को याद दिलाया जो उन्हें दश्रत ने खुद दिये थे और तब वचन के तहट केकई ने कहा मेरे बेटे भरत को राजा बनाया जाना चाहिए और राम को 14 वर्ष के लिए बनवास भेज दिया जाना अपने पिता के वचनों का सम्मान करते हुए श्री राम ने सिंगासन छोड़ दिया और सीता वा भाई लक्षमण के साथ वन में चले गए। राम के इस निरने से दश्रत बहुत दुखी हुए और इस शोक में जल्द ही उनकी म्रत्य हो गई।